नेक्स्ट क्वेश्चन 2016 का सवाल है। Question says the temperature inside a refrigerator is T2 degree centigrade and, uh, room temperature, uh, is T1. The amount of heat delivered to the room for each joule of electrical energy consumed will be. हमें यहाँ पे जो अब अगेन कॉन्सेप्ट का सवाल है, सवाल मुश्किल नहीं है। आ, इसको ऐसे देखना, आ, कि हमारा जो कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस होता है, जिसको हम कहते हैं beta, coefficient of performance beta, उसको हम लिखते हैं, आ, ये आएगा आपका Q two divided by Q one minus Q two, और इसको हम यहाँ पे, आ, टेम्परेचर के टर्म में लिखते हैं T two divided by T one minus T two. ये हो गया अपना कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस। ना यहाँ जो अपने को दिया हुआ है, आ, हमें बताना है यहाँ पे Q H, divided by W कितना होगा, ये अपने को बताना है। यहाँ पे अपने को ये भी पता है कि क्यू एच जो है उसको हम क्यू सी प्लस डब्ल्यू लिखते हैं, so which implies Q H by W जो है अपना वो हो जाएगा Q C, by W plus one. ये अपना रेशियो जो हमें बताना है, ठीक है। और इस केस में, आ, यहाँ पे अपने को ये भी दिया हुआ है कि, आ, क्योंकि हम रेफ्रिजरेटर यूज़ कर रहे हैं तो room, uh, is at higher temperature and it will act as a reservoir, और यहाँ पे इलेक्ट्रिकल एनर्जी वो अपनी, आ, पर यूनिट हमें बताना है, वो अपनी इलेक्ट्रिकल एनर्जी है, वो आपका इनपुट है। तो इस केस में यहाँ पे हम इसको लिख सकते हैं, आ, ये जो अपना रेशो जो हमें ये रेशो बताना है, आ, this will be equal to Q C. अच्छा, इसको हम यहाँ पे टी टू प्लस, अच्छा ये टेम्परेचर जो है ये हम लिखते हैं हमेशा केल्विन में, तो अपना जो बीटा आ जाएगा, आ, यहाँ पे बीटा इसकी वैल्यू आ गई। आ, अच्छा यहाँ टेम्परेचर क्योंकि हमें डिग्री सेंटीग्रेड में दे रखा है इसलिए 273 ऐड करना पड़ेगा। So this will be equal to T two plus two seventy three divided by T one plus two seventy three minus T two plus two seventy three. Of course denominator का ये आपका 273 कैंसिल हो जाएगा, तो बीटा आपका हो गया T two plus two seventy three divided by T one minus T two, और ये बीटा ये वाला आपका रिलेशन है क्यू सी बाई डब्ल्यू का। तो आपका जो रेशो चाहिए अपने को, आ, वो रेशो हो गया, आ, T two plus two seventy three divided by T one minus T two plus one, और ये जब ऊपर जाएगा तो यहाँ पे ऊपर जाके, आ, L C M T one minus T two हो जाएगा, ऊपर जाके टी टू कैंसिल हो जाएगा। सो आपका जो फाइनल रिलेशन है वो आ गया T one plus two seventy three divided by T one minus T two, ये हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा। सो बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं कि option number B would be the right answer.